हेलो गाइस, आज हम बनाएँगे मटर के छोले। तो हमने यहाँ पर मटर को भिगा के इसको उबाल लिया है, आप देख सकते हो ये। और ये हमने इसी के साथ आलू भी उबाल लिया, इसको बड़े बड़े पीसेस में कट कर लिया है। ये हमने ले लिया है छोले मसाले और यहाँ पर हमने ले लिया है अदरक छोटी कटी हुई और लहसुन और हरी मिर्च और प्याज। आप चाहे तो लहसुन और अदरक का पेस्ट भी तैयार कर सकते हो। तो आपने चने का तो बहुत छोला खाया होगा, आज हम मटर का छोला बनाएँगे। तो आइए हम बनाते हैं। ये कुकर हमारा गर्म हो गया है, अब हम इसमें डालेंगे सरसों का तेल। गाइस, ये कुकर में बनाने से हमारा ये मटर का छोला बहुत ही अच्छे से पक जाता है और बहुत ही टेस्टी बनता है, इसलिए हमने कुकर में बनाया है। तेल हमारा गर्म हो गया, इसमें डालेंगे एक स्पून जीरा और दो बड़ा तेज पत्ता और दो साबुत लाल मिर्च। डाल देंगे कटी हुई अदरक, लहसुन, कटा हुआ प्याज, कटी हुई हरी मिर्च। इन सारे चीज़ों को हम ब्राउन होने तक भूनेंगे। लगभग एक मिनट तक हमें इसे हाई फ्लेम पे नहीं भूनना है, क्योंकि हमारा प्याज जल सकता है, इसलिए हमें धीमे फ्लेम पे ही रखना है गैस को और इसे अच्छे से भूनना है। ये हमारा प्याज जो है ब्राउन होना स्टार्ट हो गया, ये आप देख सकते हैं। हमें इसे थोड़े सेकंड के लिए और भी भूनना है ताकि हमारा ये प्याज का कच्चापन निकल जाए। और हमारे वीडियो को आप लोग लास्ट तक देखा करिए गाइस। प्याज हमारा पक गया, इसमें हम डालेंगे उबली हुई हरी मटर। सॉरी गाइस, ये सफ़ेद मटर है और हम इसमें ऐड करेंगे उबला हुआ आलू। आप इसे चाहे तो कद्दूकस करके भी आलू को डाल सकते हो। तो हमने बड़े पीसेस में कट किया है और इसे हमें एक मिनट तक अच्छे से भूनना है। इसमें ऐड करेंगे छोले मसाले। इसमें हम डालेंगे एक स्पून छोटा हल्दी पाउडर। इसे मिक्स करेंगे। हमें इसे दो मिनट तक अच्छे से भूनना है ताकि हमारे मसालों का ये कच्चापन निकल जाए। और हमारे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। ज़्यादा से ज़्यादा हमारे वीडियो को शेयर करें और गाइज हमारे वीडियो को कमेंट ज़रूर करा करिए कि हम नेक्स्ट वीडियो किस चीज़ की लाएँ। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, क्योंकि हमने इसमें हरा मिर्च भी यूज किया है, इसलिए हमें ज़्यादा नहीं डालना है। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमने ये अच्छे से भून लिया है, हमारा सारा मसाला, आलू, मटर सब अच्छे से भुन गया है। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। पानी हमें एक गिलास डालना है और आप अपने पसंद के रिकॉर्डिंग डाल सकते हो कि आपको ग्रेवी वाला छोला पसंद है कि सूखा छोला पसंद है। तो हमने एक गिलास पानी ऐड किया है और इसे हम दो सीटी हाई फ्लेम पे लगाएँगे। हमें ज़्यादा सीटी नहीं लगाना है, क्योंकि ज़्यादा सीटी लगाने से क्या होता है, हमारी मटर एकदम से गल जाती है।
और हमारा छोला अच्छे से तैयार नहीं हो पाता, इसलिए हमें इसे दो दो ही सीटी लगानी है। अब हम इसमें डाल देंगे दो स्पून नमक डाल देंगे। अब हम इसे ढक्कन को लगा देंगे। आप ये देख सकते हैं कि हमारा छोला अच्छे से पक गया, हमने दो ही सीटी लगाया है। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। ये हमने बाउल में निकाल लिया है। आप इसे चाहे तो रोटी साथ भी आप खा सकते हैं, ये बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। आप इसे तो नाश्ते में भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि मटरी हो गया और इसके साथ खस्ता कचौड़ी, आप किसी के बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लाजवाब लगती है खाने में। तो हमारा ये छोला बनकर तैयार है। तो हमारे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। ज़्यादा से ज़्यादा हमारे वीडियो को शेयर करें और हमारे वीडियो को कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें।